कक्षा ग्यारह जीव विज्ञान बायोलॉजी अध्याय एक में सजीव जगत में विविधता, द्विपद नाम पद्धति, वर्गक, टेक्सा, वर्गिकी पदानुक्रम, टेक्सोनॉमिकल हायरार्की, वर्गिकी संवर्ग, टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी के बारे में अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पर हम सजीव जगत में विविधता, डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड के बारे में अध्ययन करेंगे। तो बच्चों, आपने देखा होगा कि संसार में बहुत से प्रकार के जंतु, गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली, शेर, चीता, पक्षी, चमगादड़, मनुष्य, तितली, मछलियाँ, ये सब बहुत से प्रकार के क्या पाए जाते हैं, जंतु पाए जाते हैं। ऐसे ही बहुत से प्रकार के पौधे पाए जाते हैं, गेहूँ, आम, पीपल, बरगद, शैवाल, घास, दूब, गेंदा, ये सब क्या हैं, अनेक प्रकार के पौधे पाए जाते हैं। अर्थात प्रकृति में क्या है, जैव विविधता है। जैव विविधता मतलब अनेक प्रकार के जंतु और पौधे पाए जाते हैं। तो हेडिंग डालेंगे हम, सजीव जगत में विविधता, डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड। सजीव जगत में विविधता को हम जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी भी कहते हैं। इसकी परिभाषा ऐसे है, जैविक संगठन के विभिन्न स्तरों पर पाई जाने वाली विभिन्नता को जैव विविधता कहते हैं। क्या है कि जैविक संगठन के विभिन्न स्तरों पर पाई जाने वाली विभिन्नता को जैव विविधता कहते हैं। जैव विविधता मीन्स बायोडाइवर्सिटी। तो बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग डब्ल्यू जी रोजन ने 1885 में किया था और एडवर्ड ओ विल्सन को जैव विविधता का जनक, फादर ऑफ बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। इसको एडवर्ड ओ विल्सन को क्या कहते हैं, जैव विविधता का जनक, फादर ऑफ बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी पर अब तक लगभग 20 लाख जीव जातियों की खोज की जा चुकी है। इस 20 लाख में लगभग 15 लाख जंतु और 5 लाख पौधे अर्थात पादप हैं। अब इन सभी को, इन सभी का अध्ययन एक साथ किया जाना संभव नहीं है, इसलिए क्या किया जाता है, जीवधारियों का वर्गीकरण किया जाता है। तो जीवधारियों के वर्गीकरण और नामकरण के लिए कैरोलस लिनियस नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या किया था, जीवधारियों के नामकरण की द्विपद नाम पद्धति, binomial system of nomenclature of organism की खोज की थी। कैरोलस लीनियस स्वीडन के वैज्ञानिक थे और इनका नाम था कार्ल वान लिने। तो कार्ल वान लिने अर्थात कैरोलस लीनियस ने अपना नाम बदल के क्या कर लिया था? कैरोलस लीनियस। तो कैरोलस लीनियस का एक नाम और क्या था? कार्ल वान लिने था। तो जीवधारियों के नामकरण की द्विपद नाम पद्धति की खोज कैरोलस लीनियस नामक स्वीडिश वैज्ञानिक ने सत्रह सौ अट्ठावन में किया था। तो अब देखिए, इस विधि में किसी जीवधारी का नाम दो पदों में होता है। पहला वंश जीनस और दूसरा जात स्पीसीज। अब देखिए, जैसे पौधों के नामकरण के लिए एक व्यवस्था बनी है, वो क्या है? ICBN, international code of botanical nomenclature. ऐसे जंतुओं के नामकरण के लिए क्या है? ICZN, international code of zoological nomenclature, ये संस्था बनाई गई है। अब जीवधारियों के नामकरण के लिए द्विपद नाम पद्धति के नियम। तो कैरोलस लीनियस नाम के वैज्ञानिक ने अपनी पुस्तक सिस्टेमा नेचुरी, कौन? कैरोलस लीनियस नाम के वैज्ञानिक ने अपनी पुस्तक इसमें सिस्टेमा नेचुरी में जीवधारियों के नामकरण की द्विपद नाम पद्धति का वर्णन किया था। तो हेडिंग डालेंगे द्विपद नाम पद्धति के नियम, rules of binomial nomenclature system. अब है कि जीवधारियों के नामकरण के प्रमुख नियम क्या हैं, तो ध्यान दीजिए। पहला नियम क्या है? जीवधारी, चाहे वो पादप हो चाहे जंतु हो, का वैज्ञानिक नाम लैटिन भाषा में होता है और तिरछे अक्षरों में छपा होता है। वैज्ञानिक नाम का पहला शब्द क्या होगा? वंश, जीनस, तथा दूसरा शब्द जाति, स्पीसीज होता है। वैज्ञानिक नाम को किताब में जैविक नाम लिखा है, तो वैज्ञानिक नाम अर्थात जैविक नाम को हाथ से लिखने पर, उसे अगर हम हाथ से लिखेंगे तो वंश और जात को अलग-अलग रेखांकित करना चाहिए, और छपा होगा तो तिरछे अक्षरों में छपा होगा। वंश के नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी के बड़े अक्षर में, वह वंश के नाम का शेष अक्षर वह जात के नाम का सभी अक्षर क्या होना चाहिए? अंग्रेजी के छोटे अक्षर में लिखा होना चाहिए, उसे लिखते हैं छोटे अक्षर में। जाति नाम के बाद वैज्ञानिक लेखक का नाम संक्षेप में लिखते हैं। अभी हम उदाहरण से बता रहे हैं। जैसे देखिए, आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? मैंजीफेरा इंडिका लिन है। तो यहाँ पर देखिए मैंजीफेरा इंडिका में देखिए ये वंश है और ये जाति है, तो वंश के नाम का पहला अक्षर कैपिटल और बाकी अक्षर स्मॉल हैं और जात के नाम के सारे अक्षर स्मॉल हैं। तो यहाँ पहला वंश का नाम और दूसरा क्या है, जात का नाम। और बाद में जो जिस वैज्ञानिक इसकी खोज की थी उसके नाम को संक्षेप में लिख देते हैं, जैसे एल I double N, इसका मतलब हो गया लिन, लिन माने लीनियस, कैरोलस लीनियस। अगला टॉपिक है वर्गक टेक्सा। तो जीवधारियों के वर्गीकरण में प्रयुक्त विभिन्न समूहों को वर्गक टेक्सा कहते हैं। ध्यान दीजिए, जीवधारियों जब वर्गीकरण किया जाता है उसमें बहुत सारे समूहों को, समूहों का वर्णन होता है, जैसे पक्षी, कीट, मत्स्य, ये सब। इन सबको क्या कहते हैं हम, टेक्सा कहते हैं। तो जीवधारियों के वर्गीकरण में प्रयुक्त विभिन्न समूहों को वर्गक या टेक्सा कहते हैं, जैसे शैवाल, कवक, कीट, मछली, पक्षी, फूल, फल आदि। ये सब क्या हैं, वर्गक या टेक्सा हैं। आगे हम हेडिंग डालेंगे वर्गिकी, वर्गीकरण विज्ञान। तो वर्गिकी या वर्गीकरण विज्ञान क्या चीज़ है, इसे कहते हैं टेक्सोनॉमी। तो वर्गिकी क्या चीज़ है, ध्यान दीजिए कि जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम क्या करते हैं, जंतुओं या पौधों का वर्गीकरण करते हैं। और कैरोलस लीनियस को वर्गिकी का पिता कहते हैं। फिर से ध्यान दीजिए कि वर्गिकी या वर्गीकरण विज्ञान क्या है, टेक्सोनॉमी। जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम जीवधारियों, चाहे जंतु हों चाहे पौधे हों, उनका वर्गीकरण करते हैं। और कैरोलस लीनियस, जिसका दूसरा नाम क्या है, कार्ल वान लिने को क्या कहते हैं हम, वर्गीकरण विज्ञान का पिता कहते हैं, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी। तो Carolus Linnaeus is known as the father of taxonomy. इसकी परिभाषा ऐसे है, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें किसी जीवधारी को उचित वैज्ञानिक नाम देना, पहचानना और समानता एवं विभिन्नता के आधार पर विभिन्न समूहों में रखना वर्गीकरण क्लासिफिकेशन कहलाता है। तथा विज्ञान की इस शाखा को हम क्या कहते हैं, वर्गिकी टेक्सोनॉमी कहते हैं। तो आगे है वर्गीकरण पद्धति सिस्टमेटिक्स। अभी सब वर्गीकरण के बारे में पढ़ रहे थे, टेक्सोनॉमी के बारे में। आगे है वर्गीकरण पद्धति सिस्टमेटिक्स। तो जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें किसी जीवधारी की पहचान, नामकरण, वर्गीकरण के साथ ही साथ जीवधारी के विकासीय संबंधों का ध्यान रखा जाता है, उसे वर्गीकरण पद्धति सिस्टमेटिक्स कहते हैं। तो वर्गिकी, टेक्सोनॉमी और वर्गीकरण पद्धति सिस्टमेटिक्स में क्या अंतर है कि वर्गिकी में हम जीवधारी की पहचान, नामकरण मीन्स नामनक्लेचर और वर्गीकरण के साथ साथ वर्गीकरण का अध्ययन करते हैं। और यहाँ वर्गीकरण पद्धति में सिस्टमेटिक्स में क्या करते हैं, जीवधारी की पहचान, आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म, नामकरण, नामनक्लेचर, वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन के साथ साथ क्या करते हैं हम, उसके विकासीय संबंधों का ध्यान रखते हैं। इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्या है, विकासीय संबंध माने इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का भी ध्यान रखा जाता है। तो वर्गीकरण पद्धति और वर्गिकी में ये अंतर है कि वर्गीकरण पद्धति में क्या करते हैं, वर्गिकी के साथ साथ क्या करते हैं हम उसका विकासीय संबंधों का भी ध्यान रखते हैं। आगे है वर्गिकी पदानुक्रम, हायरार्की इसको कहते हैं। आगे है वर्गिकी पदानुक्रम, टेक्सोनॉमिकल हायरार्की। ये टेक्सोनॉमिकल हायरार्की क्या है, विभिन्न वर्गीय संवर्ग को एक क्रम क्रमानुसार रखना, विभिन्न वर्गीय संवर्ग क्या करना, क्रमानुसार रखना ही वर्गिकी पदानुक्रम टेक्सोनॉमिकल हायरार्की है। इसकी परिभाषा ऐसे है, जीवधारियों के विभिन्न समूहों को उनके गुणों तथा विकास के आधार पर एक निश्चित श्रृंखला में व्यवस्थित करना पदानुक्रम कहलाता है। क्या है, जीवधारियों के विभिन्न समूहों को उनके गुणों के गुणों तथा विकास के आधार पर एक निश्चित श्रृंखला में व्यवस्थित करना पदानुक्रम कहलाता है। अब वर्गिकी पदानुक्रम में क्या है, जगत किंगडम सबसे ऊपर तथा जात स्पीशीज सबसे नीचे स्थित है। यहाँ देखिए ये वर्गिकी पदानुक्रम है। इस वर्गिकी पदानुक्रम में क्या है, जगत किंगडम सबसे ऊपर, जगत फिर संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश और जात। तो यहाँ पर वर्गिकी पदानुक्रम टेक्सोनॉमिकल हायरार्की में जो विभिन्न वर्गीय संवर्ग हैं, टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी हैं, उनको क्रम से रखा गया है। इनकी संख्या सात है। जैसे पहला जाति, फिर दूसरा वंश, जात माने स्पीसीज, वंश जीनस, तीसरा कुल ऑर्डर, चौथा देखिए कुल फैमिली कहते हैं इसको, पहले गड़बड़ हो गया था यहाँ पे, वंश के बाद कुल, फैमिली, गण, ऑर्डर, वर्ग, क्लास, संघ, फाइलम और जगत किंगडम सम्मिलित हैं। इनकी संख्या सात है। जात, पहला जात, दूसरा वंश जीनस, तीसरा कुल फैमिली, चौथा गण ऑर्डर, पांचवा वर्ग क्लास, छठवां संघ फाइलम और सातवां क्या है किंगडम। ये सात संवर्ग हैं। अब हम इन सातों संवर्गों के बारे में क्रमशः अध्ययन करेंगे। जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग, संघ और जगत मीन्स Species, genus, family, F A M I L Y family, order, class, phylum और किंगडम के बारे में अलग अलग अध्ययन करेंगे। अब हेडिंग डालेंगे वर्गिकी संवर्ग, टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी। तो वर्गीकरण में प्रयुक्त समूहों के विभिन्न स्तरों को वर्गिकी संवर्ग कहते हैं। क्या है? वर्गीकरण में प्रयुक्त समूहों के विभिन्न स्तरों को वर्गिकी संवर्ग। विभिन्न स्तर क्या हैं? जैसे जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग, संघ और जगत, ये सब क्या हैं? वर्गिकी संवर्ग हैं। वर्गिकी के प्रमुख सात संवर्ग हैं। इसके बारे में क्या करेंगे हम? क्रमशः अध्ययन करेंगे। तो पहला है जात, स्पीसीज। स्पीसीज क्या चीज़ होती है? यह वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई है। मेयर नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1942 में स्पीसीज जात की परिभाषा दी थी। तो जात क्या होता है? जात, उन्होंने कहा था कि जाति आपस में संकरण करने वाले एक समान जीवों का समूह है। तो जात क्या चीज़ है? जाति आपस में संकरण करने वाले एक समान जीवों का समूह है। अतः जात की व्यापक परिभाषा ऐसे है, जात स्पीसीज जीवों का वह समूह है जिनकी संरचना एवं कार्यों में अधिक समानता होती है। जात क्या चीज़ है? जात जीवधारियों का वह समूह है जिनके शरीर की संरचना एवं कार्यों में अत्यधिक समानता होती है, जिनका विकास एक ही पूर्वज से होता है तथा जिनके सदस्य आपस में संकरण द्वारा जननक्षम संतान उत्पन्न करने के योग्य होते हैं, उसे हम विज्ञान की भाषा में क्या कहते हैं? जात कहते हैं। अर्थात जिनके शरीर की संरचना कार्य समान हो, जिनके पूर्वज क्या हो, एक समान हो, और जो आपस में संकरण करके क्या करें, जननक्षम संतान उत्पन्न कर सकें, उन्हें हम जात कहते हैं। जैसे मनुष्य का, मनुष्य क्या है, एक जात। मनुष्य में क्या है, उसका नाम है, वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस है, और यहाँ पर होमो वंश है और सेपियंस क्या है, जाति है। ऐसे आम का वैज्ञानिक नाम क्या है, मैंजीफेरा इंडिका, तो मैंजीफेरा वंश है और इंडिका क्या है, जाति है। अगला हेडिंग है वंश, जीनस। तो एक समान लक्षणों वाले जातियों के समूह से क्या होता है, वंश का निर्माण होता है। एक समान लक्षणों वाले जातियों के समूह से वंश, जीनस बनता है। जैसे देखिए, शेर, चीता और बाघ, एक ही वंश के प्राणी हैं। शेर का वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा लियो, चीते का क्या नाम है वैज्ञानिक? पैंथेरा पार्डस, बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? पैंथेरा टिग्रिस। में बहुत से लक्षण एक समान होते हैं, सब जंगल में पाए जाते हैं, सब मांसाहारी होते हैं, सबके दांत नुकीले होते हैं, सब तेजी से दौड़ते हैं। तो सब क्या हैं? इन सबको एक ही वंश में रखा गया है, उसका नाम क्या है? पैंथेरा। अगला हेडिंग है कुल। अब कुल में क्या होगा कि समान लक्षणों वाले वंश से क्या बनता है? कुल बनता है। तो और कुल क्या है? ऐसे समान लक्षणों वाले जीवधारियों अर्थात वंशों का समूह है, जिससे क्या बनेगा? कुल बनता है। कुल के वर्गीकरण का आधार क्या है? पौधों में कायिक तथा जनन गुण हैं। ऐसे जंतुओं में उस बहुत सारे गुण हैं जो एक समान होते हैं। अर्थात क्या हुआ? कुल क्या चीज़ होता है? बहुत से वंशों जो एक समान लक्षण वाले होते हैं उनसे मिलकर कुल का निर्माण होता है। जैसे देखिए यहाँ पे शेर, बाघ, चीता तथा बिल्ली को फैलिडी कुल में रखा गया है। ऐसे कुत्ते और भेड़िया को कैनिडी कुल में रखा गया है। अगला है गण, ऑर्डर। तो ऑर्डर में क्या चीज़ है? ऑर्डर में भी क्या है? समान लक्षणों वाले कुलों को एक साथ रखा गया है। ये वर्गीकरण पदानुक्रम का अगला स्तर है कि गण में क्या है? समान लक्षणों वाले कुलों को रखा गया है। जैसे जंतुओं के गण कार्निवोरा में फैलिडी तथा कैनिडी कुलों को रखा गया है। अभी पढ़ रहे थे फैलिडी में क्या? शेर, बाघ, चीता और बिल्ली हैं, तथा कैनिडी में क्या है? कुत्ता और भेड़िया है। तो फैलिडी और कैनिडी कुलों को कहाँ रखा गया है? एक ही गण कार्निवोरा में रखा गया है। अगला हेडिंग है वर्ग, क्लास। तो लगभग समान लक्षणों वाले गणों को एक ही वर्ग क्लास में रखा जाता है। जैसे देखिए प्राइमेट गण, ऑर्डर प्राइमेट में क्या किया गया है? कार्निवोरा गण को तथा मैमेलिया वर्ग को क्लास मैमेलिया में रखा गया है। यहाँ देखिए लगभग समान लक्षणों वाले गणों को एक ही वर्ग में रखा गया है। जैसे प्राइमेट गण तथा कार्निवोरा गण को कहाँ रखा गया है? वर्ग मैमेलिया, क्लास मैमेलिया में रखा गया है। ऐसे और भी बहुत सारे गण हैं जिनको क्या किया गया है? मैमेलिया वर्ग में रखा गया है।
अगला हेडिंग है संघ, फाइलम। तो फाइलम में लगभग समान लक्षणों वाले वर्गों को संघ में रखा जाता है। क्या है? लगभग समान लक्षणों वाले वर्गों के समूह से एक संघ बनता है, अर्थात उन्हें संघ में रखा जाता है। जैसे मत्स्य वर्ग पिसेस पिसीज, उभयचर वर्ग एम्फीबिया, सरीसृप वर्ग रेप्टिलिया, पक्षी वर्ग एवीज तथा स्तनधारी वर्ग मैमेलिया वर्ग के प्राणियों को संघ कॉर्डेटा में रखा गया है। अर्थात समान लक्षण वाले वर्गों को क्या करते हैं हम? एक ही संघ में रखते हैं। अगला है जगत, किंगडम। तो जगत क्या है? वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई है। तो सभी जंतुओं को जंतु जगत में तथा सभी पौधों को पादप जगत प्लांट किंगडम में रखा गया है। जगत क्या है? जगत वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई है। जगत किंगडम वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई है। सभी जंतुओं को जंतु जगत एनिमल किंगडम तथा सभी पौधों को पादप जगत प्लांट किंगडम में रखा गया है। अब आगे है कि कुछ प्रमुख जीवधारियों का वर्गीकरण दिया गया है, इसको ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे है वर्गीय संवर्ग। अब इस सात वर्गीय संवर्ग हैं, जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग, संघ और जगत। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और यहाँ पर हम मनुष्य, आम, गेहूं और घरेलू मक्खी के वर्गीकरण के बारे में बताएंगे। जैसे देखिए मनुष्य है तो जगत इसका जंतु जगत है, संघ कार्डेटा, वर्ग मैमेलिया, गण प्राइमेट, कुल होमोनिडी, वंश होमो, जात सेपियंस। और मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या हो गया? होमो सेपियंस, क्योंकि वैज्ञानिक नाम में क्या होता है? पहला वंश और दूसरा जाति। ऐसे आम का है तो जगत क्या हो गया? पादप, संघ एंजियोस्पर्मी, वर्ग डाइकाटिलिडनी, गण सैपिंडेल्स, कुल एनाकार्डिएसी, वंश मैंजीफेरा और जात इंडिका। तो आम का वैज्ञानिक नाम क्या हो गया? मैंजीफेरा इंडिका, वंश और जात। ऐसे ही गेहूं में देखिए जगत पादप जगत प्लांट किंगडम, संघ एंजियोस्पर्मी, वर्ग डाइकाटिलिडनी, गण ऑर्डर पोएल्स, फैमिली क्या है? पोएसी, वंश ट्रिटिकम और जात एस्टिवम। तो गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या हो गया? ट्रिटिकम एस्टिवम। ऐसे ही घरेलू मक्खी है, यहाँ देखिए इसका जगत क्या हो गया? जंतु जगत एनिमल किंगडम, संघ आर्थ्रोपोडा, वर्ग इंसेक्टा, गण डिप्टेरा, कुल म्यूसिडी, वंश मस्का, जात डोमेस्टिका। इस प्रकार से घरेलू मक्खी का जो वैज्ञानिक नाम क्या हो गया? मस्का डोमेस्टिका। इस प्रकार से चार इसमें दो देखिए, मनुष्य और घरेलू मक्खी जंतु हैं और आम और गेहूं पादप हैं। उदाहरण देके समझाया गया है किस प्रकार से जीवधारियों का वर्गीकरण किया जाता है। इसे बच्चे याद कर लेंगे। Thank you.